Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 12th biology का chapter number 10 microbes in human welfare के अंदर उन टॉपिक को डिस्कस करेंगे जहां से लास्ट 15 इयर्स के अंदर जो है वो नीट में क्वेश्चन आ चुके हैं, यानी केवल इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वही हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हम सेम फॉर्मेट के अंदर class 11th और class 12th के इससे पहले वाले जितने भी चैप्टर हैं वो कंप्लीट करवा चुके हैं, जिसका आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। अगर आपको ncert करनी है वन शॉट तो वो भी हम ncert line by line discuss करवा चुके हैं, जहां पर वो भी आपको चैनल पर प्लेलिस्ट सेक्शन मिल जाएगा। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। या यहाँ पर ये जो नोट्स है वो कम्प्लीटली ncert बेस्ड है और यहाँ पर जहाँ से भी नीट में क्वेश्चन आया हुआ होगा वो आपको अलग से रेड हाईलाइटेड करके वहाँ पर ईयर जो है वो मेंशन मिल जाएगा। आपको बता दूं कि अगर आपको ये नोट्स वगैरह जो लेने हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी सारी डिटेल जो है वो मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको पता है कि इससे पहले जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स थे वो हमने biological classification kingdom Monera and Protista के अंदर पढ़े थे, जो कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म थे। एक जगह मोनेरा के अंदर प्रोकैरियोटिक थे और प्रोटिस्टा के अंदर जो थे वो यूकैरियोटिक थे। अब आपको भी पता है कि Microbes कहाँ रहते हैं। Microbes जो होते हैं वो एवरीवेयर प्रेजेंट होते हैं, चाहे वो सॉइल हो, वाटर हो, एयर हो, इनसाइड our body हो, या फिर कोई अदर एनिमल या फिर प्लांट हो, वहाँ पर भी Microbes जो है वो देखने को मिल जाते हैं, ये तो आपको पता है। अब इसके अलावा जो है वो Microbes जो होते हैं उसके अंदर आपके diverse protozoans, bacteria, fungi, microscopic animal, plant virus, viroid और इसके अलावा प्रायोन्स जो कि प्रोटीनियस इन्फेक्टियस एजेंट है, जो कि हमने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के अंदर पढ़ा था, ये भी क्या आते हैं, सारे Microbes के अंदर ही आते हैं। चलिए अब हम आगे बात करनी है। अब तक आप देखने होंगे कि जो फर्स्ट पैराग्राफ होता है ncert में, उसमें यहाँ से भी कोई क्वेश्चन वगैरह जो है वो हमें नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब हम स्टार्ट करेंगे Microbes in household product, यानी जो हमारे घर में यूज होने वाले प्रोडक्ट्स हैं उनके अंदर Microbes का क्या रोल होता है। तो उसमें सबसे पहले आता है लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, जिसको लेब भी बोला देता है। तो यहाँ पर ये क्या होता है, ये होता है आपका मिल्क के अंदर ग्रो होता है और उसको किसमें कन्वर्ट कर देता है, कर्ड के अंदर कन्वर्ट कर देता है। तो वो तो हर एक घर में मिल जाता है कि मिल्क जो होता है वो कर्ड के अंदर कन्वर्ट किया जाता है with the help of lactic acid bacteria. अब ये लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होता क्या है, ड्यूरिंग द ग्रोथ, यानी जब लैक्ट की ग्रोथ हो रही होती है, द लेब प्रोड्यूस एसिड, ये एसिड को प्रोड्यूस करता है that coagulate and partially digest the milk protein. ये याद रखना, कंप्लीटली नहीं करता है, जो मिल्क के अंदर जो भी प्रोटीन होती है उसको पार्शियली क्या कर देता है, डाइजेस्ट कर सकता है। और यहाँ से जो है आपको दिखाई दे रहा होगा 2018 में क्वेश्चन आ चुका है, NEET 2018 में। अब देखिए क्या लिखा हुआ है, A small amount of curd added to the milk, fresh milk is inoculum और स्टार्टर, यानी छोटा सा अमाउंट का अगर हम कर्ड लेते हैं तो वो स्टार्टर या फिर इनोकुलम की तरह वर्क करता है, जिसके अंदर मिलियंस ऑफ जो है वो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। At suitable temperature multiply thus converting milk to curd, which also improve its nutritional quality by increasing vitamin B12। यानी कर्ड के अंदर आपको विटामिन बी ट्वेल्व ज़्यादा दिखाई देगा, क्योंकि जो मिल्क के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व था उसके अमाउंट जो वो बढ़ा दिया गया, किसके द्वारा, लैब के द्वारा, यानी लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया के द्वारा।
इसके अलावा और कौन सी चीज़ें हैं जहां पर जो है वो Microbes यूज होते हैं, तो उसमें एक आता है द डफ। द डफ जो होता है which is used for making food such as dosa, idli के लिए जो डफ बनता है आल्सो फर्मेंटेड बाय बैक्टीरिया, उसको भी फर्मेंट किया जाता है with the help of the bacteria. और ये जो पफ्ड ऑफ अपीयरेंस दिखाई देती है डफ में वो किसकी वजह से होती है, वहाँ पे वो जो बैक्टीरिया होते हैं वो क्या बनाते हैं, सी ओ टू गैस बनाते हैं, जिसकी वजह से जो है वो थोड़ा सा अपीयरेंस आता है पफ्ड अप का। Similarly the dough which is used for making bread, इसके अलावा जो ब्रेड बनाई जाती है वहां पर भी जो है वो फर्मेंटेड यूज जो बेकर ईस्ट होती है वो यूज की जाती है, यानी यहाँ पर ईस्ट यूज की जाती है। और आपको पता है ईस्ट किस में पढ़ा था हमने, ईस्ट पढ़ा था फंजाई के अंदर की ये एक एक्सेप्शन था जो कि यूनिसेलुलर था, बाकी सारी जो फंजाई थी वो फिलामेंटस होती थी। सैक्रोमाइसिस सर्वेसिस इसका नाम है, जिसको हम क्या बोलते हैं, बेकर ईस्ट भी बोलते हैं, ये भी आप याद रख लेना, 2002 में क्वेश्चन पूछा जा सका है। इसके अलावा और बहुत सारी ड्रिंक्स है जाके फर्मेंटेड किया जाता है। फॉर एग्जांपल टोडी एक ट्रेडिशनल ड्रिंक है जो कि साउथर्न इंडिया में बनती है और ये भी आपकी फर्मेंटेड शेप होती है, कहाँ से, पाम ट्री से बनाई जाती है। इसके अलावा यहाँ पर fermented fish, soybean, bamboo shoot वगैरह जो होते हैं उनसे भी फूड बनाए जाते हैं। एक है बहुत मोस्टली यूज होता है चीज़। अब चीज़ तो आपको भी पता हो कि यूज होता है और ये सबसे ओल्डेस्ट फूड है जिसके अंदर Microbes का यूज़ किया जाता था, ये भी आप याद रख सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के Microbes बनाए जाते हैं उसके टेक्सचर, फ्लेवर और टेस्ट को ध्यान में रखते हुए। फॉर एग्जांपल एक बोला गया यहाँ पे चीज़ का एग्जांपल दिया है, the large hole Swiss cheese, यानी स्विस चीज़ होती है उसके अंदर थोड़े से लार्ज होल होते हैं, are due to the production of a large amount of CO two, क्योंकि यहाँ पे लार्ज अमाउंट ऑफ CO2 बनती है कौन सी बैक्टीरिया की मदद से, by a bacteria name Propionibacterium shermanii, यानी जो प्रोपियोनी बैक्टीरियम सारमानी है ये स्विस चीज़ बनाने में यूज़ होता है जहाँ पे लार्ज अमाउंट ऑफ CO2 बनती है। एक और चीज़ है जिसका नाम है रोक्यूफोर्ट चीज़। अब रोक्यूफोर्ट चीज़ जो होती है वहाँ पर स्पेसिफिक फंजाई यूज़ की जाती है। क्या यूज़ की जाती है, स्पेसिफिक फंजाई यूज़ की जाती है उसको ग्रो करने के लिए, बनाने के लिए। क्लियर हो गया? ओके, अब हम बात करते हैं Microbes ऑन इंडस्ट्रियल स्केल। अब यहाँ पे जो है वो बहुत सारी बीवरेजेस जो होती है या फिर एंटीबायोटिक्स जो होती है उसके अंदर भी यूज होते हैं Microbes. फॉर एग्जाम्पल हम बात करें अगर यहाँ पे जो बीवरेजेस होते हैं उसके अंदर फर्मेंटेशन होते हैं और वहाँ पर यूज़ की जाती है। फॉर एग्जांपल फर्मेंटेड बीवरेज की बात की तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे बीवरेजेस जैसे wine, beer, whisky, brandy, rum वगैरह अल्कोहल है, है सारी सारी, वहाँ पर जो वो सैक्रोमाइसिस सर्वेसिस जिससे जो है वो ब्रेड बनाई जाती है वो सेम ही ईस्ट यूज़ की जाती है और यहाँ पर उसको क्या बोल दिया जाता है, ब्रेवर ईस्ट बोल दिया जाता है, नाम वही रहेगा सैक्रोमाइसिस सर्वेसिस, उसी से ब्रेड बनाई जाती है और उसी से जो है वो अल्कोहल बनाई जाती है। Depending on the type of raw material used for fermentation and type of processing with or without distillation, different type of जो alcoholic drink होती है वो बनती है। और यहाँ से AIPMT 2012 में आ चुका है, कौन सा याद रखना, wine and beer are produced without distillation, यानी जो वाइन एंड बियर जो अल्कोहल होती है वो विदाउट डिस्टिलेशन बनती है, जबकि आपकी विस्की, ब्रांडी और रम जो होती है वो क्या बनती है, विद डिस्टिलेशन जो होती है वो बनाई जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एंटीबायोटिक्स जो होती है उसमें भी आपके Microbes यूज होते हैं। अब एंटी का मतलब होता है ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब हो गया अगेंस्ट, अब इसका तो मतलब हो गया, और बायो का मतलब क्या होता है, लाइफ।
तो ये तो अगेंस्ट द लाइफ हो गई, बट ये अगेंस्ट द लाइफ जो है वो किसके कॉन्टेक्स्ट में है, जो डिजीज कर रहा है यानी जो पैथोजन है उसके कॉन्टेक्स्ट में बोल रहे हैं कि अगेंस्ट द लाइफ है, यानी पैथोजन के लिए तो वो अगेंस्ट द लाइफ है, बट अगर हम, हम ह्यूमन की बात करें तो वहाँ पे वो प्रो लाइफ होता है, अगेंस्ट द लाइफ नहीं होता है। ये चीज़ आपको याद रख लेनी होगी। अब एंटीबायोटिक होती क्या है, वो केमिकल सब्सटेंस होते हैं which are produced by some microbes and can kill और retard the growth of the other disease causing micro organism, यानी जो अदर डिजीज करने वाले हैं उनको क्या कर देते हैं, या तो किल कर देते हैं या कि उनकी ग्रोथ को स्टॉप कर देते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट है यहाँ पर जो है पेनिसिलियम, जो पेनिसिलियम सबसे पहले जो हमारी एंटीबायोटिक बनी थी उसके बारे में देखिए। Alexander Fleming while working on staphylococci bacterium, यानी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग एक साइंटिस्ट थे और उन्होंने जो वहाँ से जो है वो सबसे पहली penicillium was the first antibiotic to be discovered, वो इस टाइप से हुई थी कि यहाँ पर जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे वो स्टेफाइलोकोकी बैक्टीरिया पे वर्क कर रहे थे। One observed a mould growing in one of his unwashed culture plate around with staphylococci could not grow, यानी उन्होंने क्या ले लिया, जो वो अनवॉश्ड कल्चर ले लिया, अनवॉश्ड कल्चर प्लेट ले ली जिसके अंदर पहले से कुछ ग्रो हुआ हुआ था और उसी में जो वो स्टेफाइलोकोकी बैक्टीरिया डाल दिया। उन्होंने क्या देखा कि उसमें स्टेफाइलोकोकी बैक्टीरिया जो थे वो ग्रो नहीं कर रहे थे। He find out that it was due to a chemical produced by mould and he named it the penicillium, यानी उन्होंने इसका पेनिसिलिन नाम रख दिया। After the mould Penicillium notatum एक फंजाई जो थी वो वहाँ पे ग्रो हो रही थी, उसकी वजह से वो ग्रो नहीं कर पा रही थी। कौन, आपके बैक्टीरिया। बट उसका पोटेंशियल जो है वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग नहीं बता पाए थे। उसका पोटेंशियल किसने डेवलप किया? However, its full potential was an effective antibiotic was established much later by Ernst Chain and Howard Florey. तो ये दो साइंटिस्ट थे, उन्होंने उसका जो है पेनिसिलियम नोटेटम का फुल इफेक्टिव जो यूज़ करते हुए वहाँ पे एंटीबायोटिक बनाई थी, जो कि यूज़ हुई थी वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे। और उसी वजह से जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे, अर्नस्ट चेन थे और हावर्ड फ्लोरी थे, उनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1945 में डिस्कवरी के लिए। इसके अलावा अब तो आपको पता है कि एंटीबायोटिक जो होती है वो बहुत सारी डिजीज में यूज़ हो सकती है। फॉर एग्जांपल प्लेग हो गई, वूफिंग कफ जिसको काली खांसी बोलते हैं, डिप्थीरिया गलघोटू बोलते हैं, लेप्रोसी कुष्ठ रोग वगैरह बोलते हैं, इन सब में जो होती है वो भी एंटीबायोटिक आज के टाइम पे यूज़ होती है। अब हम बात करने वाले हैं केमिकल, एंजाइम और अदर बायो एक्टिव मॉलिक्यूल, उनके अंदर जो होता है वो Microbes का कैसे यूज़ होता है। और ये वाला जो पैराग्राफ है वो ncert वाला जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही यहाँ पर होने वाला है। अब ये जो यूज़ होता है वो सर्टन केमिकल जैसे आपके ऑर्गेनिक एसिड, अल्कोहल, एंजाइम वगैरह जो होते हैं वो यूज़ होते हैं। अब यहाँ पर देखिए कितनी बार आ चुका है, मतलब ये, ये वाला जो टॉपिक है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लास्ट फोर फाइव ईयर से कंटिन्यू क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा रहे हैं। अब देखिए यहाँ से 1995 में, 1998, 2011, फिर उसके बाद में देखिए 13, 15, 16, 17, 19, 20 और 2021 में केवल इतने पोर्शन से क्वेश्चन आए हैं। तो यहीं से हमें पता चलता है कि कोई टॉपिक कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कितनी बार वहाँ से क्वेश्चन आ चुके हैं।
क्लियर है? पी का pyq जो करते हैं हम क्वेश्चन वगैरह करते हैं, उसका मतलब नहीं है कि वो क्वेश्चन सेम आ जाएगा, बट वो टॉपिक लगभग जो होता है वो कई बार 50% तक सेम ही रहता है। अब बात करते हैं एग्जाम्पल ऑफ एसिड प्रोड्यूसर, यानी वो ऐसे Microbes जो एसिड बनाते हैं। उसमें सबसे पहले नाम आता है एस्परजिलस नाइगर का। ये एक फंगस है जो कि सिट्रिक एसिड बनाती है। मैच द कॉलम या ओ टाइप का कुछ भी आ सकता है, तो यह भी पूछा जा सकता है कि फंगस है, बैक्टीरिया है, कौन सा एसिड किसके द्वारा बनाया जा सकता है। तो इस टाइप से कंप्लीट याद करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एसिडोबैक्टर एसिटिक की, और ये क्या बनाता है, एसिटिक एसिड बनाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, ये क्या बनाता है, ब्यूटायरिक एसिड बनाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं लैक्टोबैसिलस, ये तो आपको पता ही है कि ये लैक्टिक एसिड बनाता है। इसके अलावा हमने ईस्ट पढ़ा था जो कि आपका सैक्रोमाइसिस सर्विसिस था, ये कमर्शियल प्रोडक्शन यानी इथेनॉल भी और आपका ब्रेड वगैरह बनाने में भी यूज होता है। क्लियर है? ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है जो एसिड वगैरह बनाते थे। अब हम बात करेंगे अलग अलग चीज़ों के। अब हम बात करते हैं एंजाइम्स के बारे में। तो यहाँ पर एक एंजाइम है लाइपेजिस एंजाइम, यहाँ से 2009 में आ चुका है, 12 में आ चुका है और 16 में आ चुका है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लाइपेजिस जो होता है वो यूज होता है डिटर्जेंट बनाने में, यानी जो डिटर्जेंट वगैरह होते हैं उसमें लाइपेजिस जो एंजाइम होता है वो यूज होता है। And helpful in removing oily stain, oily stain को रिमूव करने के लिए जो है वो लाइपेजिस एंजाइम यूज होता है किसके अंदर, डिटर्जेंट के अंदर। You have must notice that bottle fruit juice brought from the market are cleaner as compared to those of the made. यानी जो हम बोतल जूस खरीदते हैं मार्केट से, जो बोतल में पैक्ड आता है, या फिर हम खुद बना के जब पीते हैं तो वो इतना क्लीन नहीं होता जितना बोतल वाला ज़्यादा क्लीन होता है। वैसे तो उसमें कुछ कंटेंट आपको भी पता है कि कोई खास होता नहीं है, बट फिर भी यहाँ पर जो है वो इतना ज़्यादा क्लीन क्यों होता है, this is because the bottle juice होते हैं उसको क्लेरिफाई किया जाता है with the use of pectinases and proteases enzyme के द्वारा। तो ये भी आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्ट्रेप्टोकाइनेज के बारे में। स्ट्रेप्टोकाइनेज से भी आपको दिखाई दे रहा होगा, टू टाइम क्वेश्चन आ चुका है। स्ट्रेप्टोकाइनेज क्या है, देखिए, produced by the bacterium Streptococcus, ये जो है वो स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया के द्वारा बनाया जाता है streptokinase enzyme, and modified by genetic engineering, और इसको जो है वो मॉडिफाइड किया जाता है with the help of genetic engineering. और ये किस तरह से यूज होता है, एज ए क्लोट बस्टर की तरह इस एंजाइम का यूज होता है। अब ये क्लोट बस्टर का क्या यूज होता है, देखिए, for removing clot from the blood vessel of the patient who have undergone myocardial infarction leading to the heart attack. यानी किसी को मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो चुका है, वहाँ पे वो हार्ट अटैक भी हो सकता है। ऐसे पेशेंट के अंदर जो ब्लड वेसल्स होती है वहाँ पे क्लोट बन जाते हैं, तो उन क्लोट को रिमूव करने के लिए जो स्ट्रेप्टोकाइनेज होता है वो यूज़ किया जाता है। ये भी आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट वाला टॉपिक तो आपको भी पता है कितना इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है, यहाँ से 11 में क्वेश्चन आ चुका है, 12 में आ चुका है, 15, 16, 2020 और 2022 में भी क्वेश्चन आ चुका है, 15, 16, 2019 और 2020 में भी क्वेश्चन आ चुका है। इसका मतलब ये वाला पैराग्राफ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अनदर बायो एक्टिव मॉलिक्यूल, अब यहाँ पर आप बात करने वाले हैं एक बायो एक्टिव मॉलिक्यूल है जिसको बोलते हैं साइक्लोस्पोरिन ए। साइक्लोस्पोरिन ए जो है वो क्या है, एक आपका इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट है, that is used as an immunosuppressive agent in organ transplant patient. यानी कोई ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है तो वहाँ पे उसको इम्यूनोसप्रेसिव दिया जाता है। ये हमने ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज वाले के अंदर भी पढ़ा था।
जहाँ पे जो आपकी सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी थी वो यूज होती है। तो यहाँ पर देखिए साइक्लोस्पोरिन ए, जो साइक्लोस्पोरिन है वो इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट की तरह यूज होता है, is produced by the fungus Trichoderma polysporum. वो ये जो साइक्लोस्पोरिन है वो किससे प्रोड्यूस किया जाता है, एक फंगस के द्वारा, जिस फंगस का नाम है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्टेटिन। अब स्टेटिन जो होता है वो ईस्ट मोनेस्कस परप्यूरियंस, जो मोनेस्कस परप्यूरियन ईस्ट है उसके द्वारा बनाया जाता है। स्टेटिन एक मॉलिक्यूल है that have been commercialized as blood cholesterol lowering agent. और ये यूज होता है किस तरह से, ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट, यानी ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए। It act by competitively inhibiting the enzyme responsible for the synthesis of cholesterol, क्योंकि जो कोलेस्ट्रॉल को सिंथेसाइज कर रहा है उसके साथ में वो कंपिटिटिवली इनहिबिट करेगा। कौन, आपका स्टेटिन। नेक्स्ट हम बात करते हैं microbes in sewage treatment plant. अब आपको भी पता है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के अंदर वहां पर जो है वो सीवेज के अंदर बहुत सारा जो म्यूनिसिपल वेस्ट होता है वो रिलीज होता है और उसको भी जो है वो प्योरीफाई कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ किसके द्वारा, जो हेट्रोट्रोपिक Microbes जो नेचुरली प्रेजेंट होते हैं सीवेज के द्वारा अंदर, उसी से जो है वो हम क्या कर पाएंगे, जो सीवेज है उसका ट्रीटमेंट कर पाएंगे। अब यहाँ पर दो जो है वो मेथड होते हैं, एक तो बोलते हैं प्राइमरी ट्रीटमेंट और एक को बोलते हैं सेकेंडरी ट्रीटमेंट। जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है उसको बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी बोला जाता है। पहले बात करते हैं primary treatment in sewage treatment plant के अंदर। यहाँ से 2017 में क्वेश्चन आ चुका है। ये जो ट्रीटमेंट होता है वो बेसिकली इन्वॉल्व होता है फिजिकल रिमूवल ऑफ पार्टिकल, यानी जो जो भी पार्टिकल है उसको फिजिकली रिमूव किया जाता है, वो प्राइमरी ट्रीटमेंट के अंदर आता है। For example large and small from the sewage through filtration and sedimentation, these are removed in stage. Initially floating debris is remove by sequential filtration. सबसे पहले जो वहाँ पर उसके अंदर जो फ्लोट कर रहे हैं उनको सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन कर लिया जाता है। देन द ग्रिट, सॉइल और स्मॉल पेबल जो होते हैं उसको सेडिमेंट करके फिर रिमूव किया जाता है। All solid that are settle from the primary sludge are then the supernatant from the effluent. और फिर वहां पर जो भी सॉलिड सेटल हो चुका है प्राइमरी स्लज का उसको क्या जाता है, इफ्लुएंट की तरफ में यूज किया जाता है। The effluent from the primary settle tank is for the secondary treatment, और उसी को जो इफ्लुएंट जो बना है उसको सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए लेके जाएंगे। अब सेकेंडरी ट्रीटमेंट वगैरह में क्या होता है ये देखिए, दिस यहाँ पे देखिए तो प्राइमरी इफ्लुएंट जो कि आया है यहाँ पर एरिएशन टैंक में, सबसे पहले याद रखना, सबसे पहले तो यहाँ पर एरोबिक Microbes का यूज करेंगे और फिर उसके बाद में एन एरोबिक Microbes का यूज करेंगे। इसका मतलब जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है सीवेज के अंदर वहाँ पे दोनों टाइप के Microbes यूज होते हैं। फर्स्ट होता है आपका Microbes एरोबिक वाला और सेकंड होता है आपका Microbes एन एरोबिक वाला। अब देखिए where is constantly agitative mechanically and air is pumped, क्योंकि वहाँ पे एरोबिक Microbes है तो वहाँ पर एयर की रिक्वायरमेंट होगी। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा ये एयर जो है वो मोटर लगा के इसको बार बार जो है वो इसमें एयर ट्रांसफर की जा रही है। While growing these microbes consume the major part of the organic matter. तो वहां पर जो ये एरोबिक Microbes है देखिए, this allow vigorous growth of the useful microbes into flocs, that is masses of bacteria associated with the fungal filament to form mesh like structure. यानी उसके अंदर जो फंजाई होती है उसके साथ में बैक्टीरिया मिलके फ्लॉक्स बना लेते हैं जो एरोबिक Microbes होते हैं। और यहाँ पर जो होता है फिर उसके बाद में क्या करते हैं, जो भी ऑर्गेनिक मैटर होता है उस वाटर के अंदर उसको वो कंज्यूम करने लगते हैं।
2011 में क्वेश्चन आ चुका है। While growing these microbes consume the major part of the organic matter जो होता है वो यूज कर लेते हैं। तो यहीं पर एक टर्म आती है BOD, this significantly reduce the BOD, that means biochemical oxygen demand. अब किसी में कितना ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर होगा ना, उसकी बीओडी उतनी ही ज़्यादा होगी, ये आप याद रख लेना। The BOD is greater for the organic material in a water. अगर किसी में ऑर्गेनिक मटेरियल ज़्यादा है तो उसको कंज्यूम करने के लिए वहाँ पे ऑक्सीजन की डिमांड क्या होगी, ज़्यादा होगी। अगर ऑर्गेनिक मैटर कम है तो वहाँ पे ऑक्सीजन की डिमांड क्या होगी, कम होगी। यह यहाँ पे बताने की कोशिश की। देखिए BOD refer to the amount of oxygen that would be consumed in all organic matter in 1 litre of the water that oxidize the bacteria. आपको समझ में आ चुका होगा। अब यहाँ पर आगे लिखा भी है, देखिए the BOD test measure the rate of uptake of oxygen by microorganism in small sample of water. This indirectly BOD as a measure of the organic matter present in the soil. अब मैं आपको बता चुका हूँ कि ऑर्गेनिक मैटर कैसे मेजर किया जाता है, जितना ज़्यादा बीओडी उतना ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर। अब आगे देखिए कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं, यहाँ पे आपको 11 में, 12 में, 14 में, 2020 में भी क्वेश्चन दिखाई देंगे। वंस द बीओडी, जो यहाँ पर बीओडी जो सीवेज की है वो कम हो गई। क्यों कम हो गई? क्योंकि वहाँ पे जो एरोबिक बैक्टीरिया थे उन्होंने ऑर्गेनिक मटेरियल कंज्यूम कर लिया। जैसे ही ऑर्गेनिक मटेरियल ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम हुआ, ऑर्गेनिक मटेरियल हो गया कम। अगर ऑर्गेनिक मटेरियल कम हो गया तो उसकी जो बीओडी थी वो भी क्या हो गई, कम हो गई। Reduce significantly, the effluent is then passed into a settling tank where the bacteria flocs are allotted to sediment. वहाँ पे जो फ्लॉक्स बने थे वो सेडिमेंट हो जाएंगे, यानी नीचे बैठ जाएंगे। This sediment is called activated sludge. और अब ये बैक्टीरिया जो सब कुछ कंज्यूम कर चुके हैं, जो फंजाई के साथ मिले हुए थे फ्लॉक्स की फॉर्म में, वो जब नीचे बैठ जाते हैं उसको बोलते हैं एक्टिवेटेड स्लज। और ये जो एक्टिवेटेड स्लज होता है, small part of the activated sludge is pumped back into the aeration tank. और जहाँ पे वो एरिएशन टैंक है वहाँ पे वापस भेज दिया जाता है। और वहाँ पे जो, क्योंकि उसके अंदर सारे बैक्टीरिया कौन से हैं, जो एरोबिक वाले बैक्टीरिया, वो जब वापस जाएंगे तो वहाँ पे वापस से ग्रो होने लग जाएंगे और अपना नंबर बढ़ा लेंगे। To serve as the inoculum, उसको इनोकुलम यानी स्टार्टर की तरह यूज़ किया जाता है, जैसे हमने कर्ड के अंदर यूज़ किया था सेम उसी टाइप से। द रिमेनिंग मेजर पार्ट जो होता है स्लज का, वो उसको कहाँ पे भेज दिया जाता है, एन एरोबिक स्लज डाइजेस्टर के अंदर भेज दिया जाता है। तो अभी तक तो यूज हो रहा था एरोबिक का, अब किसका यूज होने लग जाएगा, एन एरोबिक का होने लग जाएगा। यानी जो दूसरा टैंक होगा वहां पर केवल एन एरोबिक स्लज डाइजेस्टर होंगे। ये क्या करेंगे, Here other kind of bacteria which grow anaerobically digest the bacteria and fungi in the sludge. तो जो स्लज के अंदर जो बाकी बैक्टीरिया बच गए और फंजाई वगैरह बच गई उसको क्या कर देंगे, वो पूरी तरह से डाइजेस्ट कर देंगे। और जब उस सबको डाइजेस्ट कर रहे होंगे बैक्टीरिया और फंजाई को, तो वहाँ पर क्या है, मिक्सचर ऑफ गैसेज प्रोड्यूस होगी, for example methane, hydrogen sulphide and carbon dioxide. और इसको बायोगैस भी बोला जाता है। और ये जो बायोगैस होता है वो इन्फ्लेबल होता है और उसको एनर्जी की तरह यूज़ किया जाता है। यहाँ से दो बार आपको क्वेश्चन दिखाई देगा कि बायोगैस के अंदर कौन कौन से होते हैं, तो मीथेन, हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड होती है। जो बायोगैस जो बनती है जब एसटीपी यानी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में ये कंपोनेंट होते हैं, वो आपको याद रखना है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर जो हमारे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट है, यहाँ पर ये क्या लिखा देखिए, the ministry of environment and forest has initiated Ganga action plan and Yamuna action plan to save these major river of the country. यानी यानी गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान जो है वो जहाँ पे बनाया गया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लग पाए और अच्छे से यहाँ पर जो नदी वगैरह है वो साफ रहे। नेक्स्ट हम बात करते हैं microbes in production of biogas. अब यहाँ पे होता क्या है, देखिए The type of gas produced depend upon the microbes and organic substance. In the example of cities in relation to fermented dough, cheese making and production of beverages, the main gas produced was CO2. उसी टाइप से बनती है बायोगैस। अब बायोगैस में क्या होता है देखिए, certain bacteria which grow anaerobically, आपने देखा था सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में भी एनएरोबिकली ग्रो करके बायोगैस बना रहे थे, यहाँ पर भी जो बैक्टीरिया होंगे वो एनएरोबिकली होंगे और किस पे फीड करेंगे, सेलुलोजिक मटेरियल पे, produce large amount of methane along with CO2 and H2। तो यहाँ पर तीन गैस बताइए इन्होंने बायोगैस में कौन कौन सी, methane, carbon dioxide and hydrogen, और वहां पर methane, carbon dioxide and hydrogen sulphide भी बताई थी, किसके अंदर, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में। These bacteria are collectively called as the methanogen. तो ये जो बैक्टीरिया होते हैं एनारोबिक वाले, इनको मिथेनोजन बोलते हैं। वन सच कॉमन बैक्टीरिया जो है वो मिथेनो बैक्टीरिया भी कहा जाता है। These bacteria are commonly found in the anaerobic sludge digested during sewage treatment plant. These bacteria are also present in the rumen, a part of the stomach of the cattle जो होता है उसके अंदर भी ये बैक्टीरिया मिलता है। और यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है 4 में, 7 में, 10 में, 11 में, 12 में, 15 में, 19 में, इतनी बार यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है, तो आपको याद रख लेना है। अब जो कैटल होता है उसका जो र्यूमन पार्ट होता है उसमें भी अगर ये एनएरोबिक वाला मिथेनो बैक्टीरिया मिलेगा तो कैटल में भी सारा कुछ जो होता है वो फीड क्या किया जाता है, सेलुलोजिक मटेरियल जो होता है वही फीड किया जाता है, और उसके फीड में प्रेजेंट होगा तो वहाँ पे जो एक्सक्रीटा डंग निकलेगा ऑफ the cattle उसको बोलते हैं गोबर, उसमें भी यहाँ पर ये बैक्टीरिया काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में निकलेंगे। उसी डंग, डंग को यूज़ करते हुए क्या करेंगे हम, बायोगैस का जो है वो प्रोडक्शन कर लेंगे। और यहाँ पर ये किस टाइप से प्रोडक्शन करेंगे, क्या कुछ होता है ये आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर डंग और वाटर मिलाकर डालेंगे, यहाँ पर डाइजेस्टर होगा जो उसको डाइजेस्ट करेगा, उसके अंदर सारे बैक्टीरिया होंगे। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह बन रही है, वो गैस बाहर निकाल ली जाएगी और वो डाइजेस्ट होने के बाद जो भी ये गोबर होगा उसको स्लज के अंदर बाहर निकाल लिया जाएगा। ये चीज़ आपको क्लियर होगी। और ये सब कुछ जो बन रही है बायोगैस वाली टेक्नोलॉजी वो with the help of Indian Agriculture Research Institute that is IARI और Khadi and Village Industries Commission that is KVIC की यूज से बन रही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं microbes as bio control agent. Bio control का मतलब है कि यहाँ पर कोई भी पेस्टिसाइड का यूज नहीं करेंगे, डायरेक्टली जो भी वेजिटेबल या फ्रूट वगैरह जो भी क्रॉप ग्रो कर रहे हैं तो उसके अंदर हम क्या करेंगे, Microbes को यूज करते हुए जो भी वहाँ पे डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म है उनको रोकने की कोशिश करेंगे। तो bio control of pest and disease यहाँ से भी आपको दिखाई दे रहा होगा, कोई क्वेश्चन नहीं आया हुआ है। अब यहाँ से स्टार्ट होते हैं आपके क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे 2020 में आया है, 19 में आया है, 13 में आया है, इसका मतलब ये वाले जो पॉइंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। Very familiar beetle with red and black marking, यानी एक बीटल है जो यहाँ पे रेड एंड ब्लैक मार्किंग होती है। The lady bird and dragon flies are useful to get rid of aphids and mosquito respectively. तो वो जो लेडी बर्ड होती है या फिर जो ड्रैगन फ्लाइज होती है वो यूज होती है किसमें, जो एफिड मॉस्किटो वगैरह होते हैं उनको क्या कर देती है वो बीटल, वहां से हटा देती है, उसको रिमूव कर देती है। An example of microbial biocontrol agent that can be introduced in order to control butterfly caterpillar. और एक इसके अलावा एक और माइक्रोबियल जो है वो यूज होता है किसको, जो बटरफ्लाई का कैटरपिलर होता है उसको कंट्रोल करने के लिए।
और वो बैक्टीरिया का नाम क्या है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ऑफन उसको बीटी भी बोला जाता है। 2019 में क्वेश्चन आ चुका है। और बायोटेक्नोलॉजी का जो सेकंड चैप्टर है बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन, वहां पर भी हम इसको अच्छे से पढ़ेंगे बायोटेक्नोलॉजी के रिस्पेक्ट में। वो चीज़ कैसे है वो अभी आपको आ जाएगा, पता चल जाएगा। देखिए अब ये जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस होते हैं bacteria, these are available in sachet, यानी छोटे छोटे पैकेट में यूज होते हैं as dried spores which are mix with the water, इसको वाटर में मिक्स किया जाता है and spread on to vulnerable plant such as brassica and free fruit trees पे उनको जो है वो यूज किया जाता है। Where these are eaten by the insect larva, in the gut of the larva the toxin is release and the larva kill हो जाता है। The bacterial disease will kill the caterpillar but leave other insect unharmed. तो ये जो बैक्टीरिया होता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ये केवल और केवल कैटरपिलर जो होता है उसी को किल करता है, बाकी जो इंसेक्ट वगैरह बी वगैरह है उनको बिल्कुल अनहार्म रखता है, उनको कुछ भी नहीं करता है। Because of the development of method of genetic engineering in the last decade और so the scientist have introduced B thuringiensis toxin to genes. तो अब समझ में आ गया होगा ये जीन्स वगैरह में इंट्रोड्यूस करने वाला सारा प्रोसेस कहाँ पे पढ़ेंगे, बायोटेक्नोलॉजी के अंदर पढ़ेंगे। सच प्लांट जो होते हैं वो अटैक बाय इंसेक्ट वगैरह से रेजिस्टेंस होते हैं। बीटी कॉटन एक एग्जांपल है जहाँ पर यूज किया जाता है इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा स्टेट्स के अंदर। नेक्स्ट हम बात करते हैं, यहाँ से भी आपको दिखाई दे रहा होगा 8 में, 10 में, 12 में, 19 में और 2020 में क्वेश्चन आ चुका है, मतलब ये पैराग्राफ भी काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। A bio control being developed for use in the treatment of plant disease in the fungus trichoderma. एक ट्राइकोडर्मा जो फंगस है वो भी यूज की जाती है किसमें, प्लांट डिजीज जो करने वाले पैथोजन है उनको जो है वो रोकने के लिए। एग्जाम्पल है Trichoderma species are free living fungi, यानी फ्री लिविंग फंजाई है that are very common in the root ecosystem, they are effective bio control agent of several plant pathogen, और ये भी बायो कंट्रोल एजेंट की तरह सेवरल प्लांट के अंदर यूज होती है। वायरस की बात करते हैं, baculoviruses. Baculoviruses are pathogen that attack insect and other arthropoda. जो बैक्यूलो वायरस होता है वो इंसेक्ट और अर्थ्रोपोडा को जो है वो अटैक करता है। The majority of the baculovirus used as bio control agent are in the genus nucleopolyhedrovirus. तो यहाँ पर इस बैक्यूलो वायरस का एक जीन्स है जिसको बोलते हैं न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस, वो जो होता है इंसेक्ट और अर्थ्रोपोडा वगैरह जो होते हैं उनको बायोलॉजिकल कंट्रोल करने में यूज होता है। These virus are excellent candidate for species specific. ये जो वायरस होते हैं वो स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, यानी नैरो स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइडल एप्लीकेशन की तरह यूज होता है, यानी बहुत ही नैरो जो होते हैं उन्हीं को अफेक्ट करते हैं। They have been shown to have no negative impact on plant, mammal, bird, fish, even on non target insect वगैरह होते हैं उन पे ये कुछ भी जो है वो हार्म नहीं करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं Microbes एज बायो फर्टिलाइजर्स। अब बायो फर्टिलाइजर्स आप समझ चुके होंगे, यहाँ पर जो हम सोइल है उसकी फर्टिलिटी होना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो उसकी जो भी फर्टिलिटी बढ़ाने में इंपॉर्टेंट होगा वो बायो फर्टिलाइजर होंगे। तो यहाँ से भी आपको दिखाई दे रहा होगा क्वेश्चन आ चुका है 2019 में, इसके अलावा 11 में, 12 में और 2020 के अंदर भी क्वेश्चन आपके सामने है। बायो फर्टिलाइजर की बात करें तो देखिए bio fertilizer organism that enrich the nutrient quality of the soil, यानी जो सॉइल की न्यूट्रिएंट क्वालिटी है उसको इनहेंस करते हैं bio fertilizer. Main source of bio fertilizer bacteria, fungi और साइनोबैक्टीरिया, तीनों याद रख लेना।
अब एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे राइजोबियम का। तो हमने बात की थी जो हमारा प्लांट फिजियोलॉजी वाला था, वहां पे हमने जो थी किसके बारे में बात की थी, नाइट्रोजन साइकिल के बारे में बात की थी। वहां पे देखिए you have studied about the nodule on the root of the leguminous plant के अंदर नोड्यूल फॉर्मेशन होता है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन ऑफ राइजोबियम। तो ये राइजोबियम क्या करता है, these bacteria fix atmospheric nitrogen into organic form which is used by the plant as nutrient. तो यानी ये भी जो है वो एक फर्टिलाइजर की तरह यूज हो रहा है। Other bacterium can fix atmospheric nitrogen while free living in the soil. Example है एजोस्पाइरिलम और एजेटोबैक्टरम। यानी राइजोबियम हो गया, एजोस्पाइरिलम हो गया, एजेटोबैक्टर वगैरह हो गया, ये क्या कहते हैं, नाइट्रोजन कंटेंट जो होता है सॉइल के अंदर उसको बढ़ाते हैं। नेक्स्ट आगे बात करते हैं फंजाई की। Fungi are also grown for symbiotic association with the plant, for example mycorrhiza. Mycorrhiza हमने कई बार पढ़ा था, फंजाई के अंदर भी पढ़ा था और हमने जो है वो और कहीं भी पढ़ा था। Many member of the genus Glomus form mycorrhiza. तो जो ग्लोमस है किसका, फंजाई का एक जीनस है, वो क्या बनाता है, माइकोराइजा बनाता है। The fungal symbiote in these association absorb phosphorus from the soil. याद रख लेना किसको एब्जॉर्ब करता है, फॉस्फोरस को सॉइल से, and passes to the plant, और प्लांट को जो है वो पहुंचाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं साइनोबैक्टीरिया के बारे में। थ्री टाइम्स क्वेश्चन आ चुका है। साइनोबैक्टीरिया जो होते हैं वो ऑटोट्रोपिक Microbes होती हैं, distributed in aquatic and terrestrial plant environment. Many of which can fix atmospheric nitrogen. हमने पढ़ा भी था कि इसके अंदर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के अंदर मोनेरा किंगडम के अंदर कि एनाबेना और नोस्टोक जो होते हैं वो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। इसके अलावा एक और याद रख लेना, ऑसिलिटेरिया। थ्री टाइम्स क्वेश्चन आ चुका है तो काफी इंपॉर्टेंट हो गया। In paddy field cyanobacteria serve as an important biofertilizer की तरह यूज होता है। किसके अंदर, पैडी फील्ड्स के अंदर कौन, साइनोबैक्टीरिया यूज होता है। तो ये सब कुछ था इस चैप्टर के लिए। और अब हमारे सामने क्वेश्चन वगैरह स्टार्ट हो जाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।